हेलो दोस्तों, आज मैं आपके लिए एक नया वीडियो लेके आया हूँ जिसमें आपको मैं ये बताऊंगा कि कैसे Feature Selection algorithm जो होता है वो आपके किसी भी Classification algorithm की प्रेडिक्शन एक्यूरेसी को इम्प्रूव करता है। ठीक है, तो शुरू करते हैं वीडियो। मेरे मैंने ये एक मेरे पास एक डाटा सेट है, student academic performance data set, जो ऑनलाइन मैंने लेके रखा हुआ है और इसमें टोटल नंबर आपके जो एट्रीब्यूट्स हैं वो ऑलमोस्ट मेरे ख्याल से ऑलमोस्ट 480 के आसपास हैं। ठीक है, and the total number of attribute A are 17। ठीक है, तो ये इसका डाटा सेट का आपको मैं कुछ बता रहा हूँ। ठीक है, और ये जो टोटल नंबर ऑफ वैल्यू जैसे 2 है, ये टोटल नंबर ऑफ वैल्यू जो है, जैसे मान लो ये कह रहा हूँ मैं this one, ठीक है, तो इसको बोलते हैं instance, instance of the data set, है ना। किसी भी रो को हम बोलते हैं instance of the data set. ठीक है, एंड जेंडर, नेशनलिटी, ठीक है, place of birth, these all are the attributes of the data set. ठीक है, जिसको आप Feature Selection बोलते हो। तो Feature Selection में करना क्या है, ये जो आपके एट्रीब्यूट्स हैं इनको फीचर्स कहते हैं। ठीक है, तो इन फीचर्स में से आपकी क्लास वेरिएबल को कौन एक्यूरेटली आइडेंटिफाई करने में हेल्प करेगा, ठीक है, मोस्टली हेल्प करेगा, उसको हम Feature Selection से इवेल्युएट करेंगे। ठीक है, तो अभी मैं इसको मिनिमाइज कर रहा हूँ, WEKA Tool किट ओपन करा। ठीक है, एक्सप्लोरर से मैंने आपके डाटा सेट को WEKA इंटरफेस पे अपलोड किया। ठीक है, देखो ये ऑलरेडी मैं बता चुका हूँ कि classify cluster associate selection select attribute और विजुअलाइज वाली टैब अभी एक्टिव नहीं है। तो जैसे मैं डाटा सेट अपलोड करूँगा तो ये अपने आप ऑटोमेटिकली एक्टिव हो जाएंगे। ठीक है, तो मैं डाटा सेट अपलोड कर रहा हूँ। डाटा सेट मेरा पड़ा है डी ब्लॉक में, this folder के अंदर। ठीक है, and the file is in C S V format. तो मैंने डाटा अपलोड किया। ठीक है, तो there are total four fifty instance are there. This is the name of the data set. ये आपको ऑनलाइन अवेलेबल मिल जाएगा किसी भी ऑनलाइन डाटा सेट डायरेक्टरी में, student academic performance data set. Okay, तो total number of attributes are 17, sum of the weight is 480, and suppose gender, there are two types of gender, male and female. ठीक है, तो आप इस यहाँ से अपने टोटल डाटा सेट को चेक कर सकते हो। क्लास वेरिएबल आपके पास 3 हैं, एम, एल और एच आप आइडेंटिफाई करोगे, and you can see there are 211 instances of M type, L type के 127 हैं एंड हाइट एच के 142 हैं। तो you can say that the all the attributes are maybe equally attributed, तो this is not a problem of a class imbalance. Okay, तो पहले मैं इसको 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 इन सारे डाटा सेट को एक डिफ़ॉल्ट सपोज करो मैं किसी एक क्लासीफायर पे इसको इवेल्युएट कर रहा हूँ, सपोज करो मैंने Naïve Bayes पे इसको चेक कर रहा हूँ, ठीक है। यहाँ से आप क्या चेक कर सकते हो कि Naïve Bayes के जितने भी एट्रीब्यूट्स हैं Naïve Bayes, ठीक है, तो उसको आप यहाँ चेक कर सकते हो, जैसे बैच साइज है, डिबग, यस और नो, ट्रू और फॉल्स करना है आपको, जो भी है आप यहाँ से उनको चेक कर सकते हो, ठीक है। मोर में जाके आप find out the more about these attributes, ठीक है। तो उस पर मैं जाता नहीं हूँ अभी, मैं बाय डिफ़ॉल्ट पे एग्जीक्यूट कर रहा हूँ इसको। ओके, this आपके पास टेस्ट ऑप्शंस रहते हैं, use training set, use supply data set, ठीक, cross validation, percentage split, percentage में आपने बाय डिफ़ॉल्ट 66 है, you make increase it up to 70, तो ठीक है। तो अभी मैं टेन फोल्ड क्रॉस वैलिडेशन पे एवेल्युएट कर रहा हूँ। क्लास वेरिएबल आपके पास यही दे रखा है, देखो this is the class variable, उसके क्रॉस पढ़ने के लिए मैं इवेल्युएट कर रहा हूँ, then start. Okay, तो अभी मैं सिर्फ करेक्टली क्लासिफाइड इंस्टांस से ही डील कर रहा हूँ, तो आपके करेक्टली क्लासिफाइड इंस्टांस जो बन रहे हैं यहाँ पे वो देखो ये है 67.708% मीन 67% एक्यूरेसी आपका मॉडल दे रहा है आपको, ठीक है। और this is the confusion matrix mean one out of how many instance are there in class in M level 211, तो out of 211 one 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 four are correctly classified and rest of the two rest of the instance are in class B और क्लास C level, ठीक है। And out of from L level L level there are total values 127, तो out of 127 17, 17 are not correctly classified. जो बी में है, एक्चुअली बी में है, लेकिन प्रिडिक्टेड किस में कर रहा है आपको, ए में कर रहा है कि प्रिडिक्टेड वैल्यूज की यहाँ होनी चाहिए थी, ठीक है। रॉन्ग मीन रॉन्गली क्लासिफाइड हो रहे हैं 17 आउट ऑफ 127 से। और सेम यहाँ पे आपके पास टोटल नंबर ऑफ इंस्टांस जो है वो कितने 142, तो 142 में से आपके 101 तो करेक्टली क्लासिफाइड हो रहे हैं, लेकिन बाकी के 41 जो हैं वो कुछ लेवल एम में आ रहे हैं और कुछ लेवल एल में आ रहे हैं, ठीक है। तो this is the confusion matrix, ठीक है। नाउ अब हम चेक करते हैं कि अगर मैं Feature Selection algorithm से, ठीक है, सिलेक्ट एट्रीब्यूट से मैं सपोज करूँ मैं आपको किया कोरिलेशन एट्रीब्यूट इवेल्युएटर जो रैंकर मेथड के साथ इवेल्युएट हो रहा हूँ, ठीक है। तो मैं टेन फोल्ड क्रॉस वैलिडेशन से और अपनी क्लास के अकॉर्डिंगली मैंने एट्रीब्यूट सिलेक्ट करे, ठीक है।
तो इस एट्रीब्यूट सिलेक्शन में आपको ये दे रहा है, देखो attribute selection ten fold cross validation strategy seed one से। तो मेरे को इसने डिफरेंट डिफरेंट एट्रीब्यूट्स को according to their rank list कर दिया, ठीक है। तो मैं यहाँ से सपोज करो मैं थ्रेशोल्ड वैल्यू, ये देखो यहाँ से जैसे आपका विजिटेड रिसोर्सेज जो जो हाईएस्ट रैंक दे रहा है zero point three eight three, ठीक है। Next student absence day three point six one, तो ये इसकी मैं एक थ्रेशोल्ड वैल्यू मान लेता हूँ कि जिसके ऊपर की वैल्यू को मुझे सिलेक्ट करना है एंड उससे लोअर वैल्यू को मुझे हटा देना है, ठीक है। तो मैं यहाँ से सिलेक्ट कर लेता हूँ कि मेरी थ्रेशोल्ड वैल्यू टू रखनी है मैंने, ठीक है, कि ओनली जिसकी थ्रेशोल्ड वैल्यू पॉइंट टू से अबव है वही मैं कंसीडर करनी है and the rest of the attribute को मैंने हटा देना है। जैसे यहाँ लिखा देखो जीरो पॉइंट वन एट फाइव है, तो मेरी थ्रेशोल्ड वैल्यू मैंने माइनस पॉइंट टू रखी है, तो पॉइंट टू तक मुझे सिलेक्ट करनी है एंड लास्ट को जो वैल्यूज़ हैं उनको निगलेक्ट कर देना है, ठीक है। कि according to correlation attribute evaluator जो मेरे पास एट्रीब्यूट सिलेक्शन मेथड है, ठीक है, जो सर्च मेथड विद रैंकर चलता है, उसके उसने मेरे को सिर्फ ये रैंक करके दिया, तो मैंने टॉप पॉइंट टू तक की वैल्यू को उठा लेना, बाकी मैंने निगलेक्ट कर देनी है, ठीक है। तो मैं अभी सिलेक्ट कर रहा हूँ, मुझे चाहिए इलेवन, सिक्सटीन और टेन एट्रीब्यूट्स। तो मैं यहाँ से डायरेक्ट प्री प्रोसेस कर से मुझे कौन कौन सी वैल्यू रखनी है, मुझे वैल्यू रखनी है इलेवन, सिक्सटीन, टेन, ठीक है, इलेवन, सिक्सटीन, टेन, फिर रखना मुझे twelve, fourteen, nine, twelve, fourteen and nine, ठीक है। एंड नाइन मीन मेरी थ्रेशोल्ड वैल्यू मैंने ले ली है। अब अब ये जो बाकी वैल्यूज़ हैं ये थ्रेशोल्ड वैल्यू से कम है तो मैं इन पे नहीं जाऊंगा, ठीक है। और लास्ट में मैं एक क्लास एट्रीब्यूट तो रखना ही है, और मैंने बाकियों को जो भी सिलेक्टेड बाकी अदर अदर एट्रीब्यूट से मैंने उनको रिमूव कर दिया। तो मेरे पास अब ये जो डाटा सेट बच गया, ये कौन सा डाटा सेट, कौन सी वैल्यू बची है यहाँ से, कौन सी एट्रीब्यूट सेलेक्ट करी है मैंने, जो मुझे इस रैंकर मेथड के थ्रू, इस रैंकर और attribute evaluator correlation attribute evaluation method के थ्रू सिलेक्ट किए थे, मतलब हायर रैंक की वैल्यू को मैंने पिक किया और यहाँ से मैंने वहाँ से बाकी जो हायर रैंक में वैल्यू नहीं आ रही थी, मीन जो पॉइंट टू से लेसर वैल्यू थी थ्रेशोल्ड वैल्यू, मैंने उनको हटा दिया, ठीक है। तो अब मेरे पास टोटल नंबर ऑफ एट्रीब्यूट बचे हैं सेवन, जिसमें से सिक्स जो है वो इंडिपेंडेंट एट्रीब्यूट है and last seventh attribute is the class variable, ये देखो, ठीक है। Now again go to classify, तो देखो मैंने Naive Bayes पे इवेल्युएट कर रहा था, Naive Bayes के भी डिफ़ॉल्ट वैल्यू पे, तो मैं अभी मैं दोबारा से Naive Bayes पे सिलेक्ट कर रहा हूँ, बट अब जो सिलेक्शन हो रही है वो इस वैल्यू पे हो रही है जो पहले हो रही थी। ये जो आपकी वैल्यू सिलेक्ट हुई है, Naive Bayes ने इवेल्युएट करा डाटा सेट को, इस टाइम डाटा सेट पे जो था वो होल डाटा सेट इंक्लूड किया हुआ था, ठीक है। तो अब मैं दोबारा से क्लासीफाई कर रहा हूँ ten fold cross validation. Now You can see the accuracy correctly classified instance is increased up to 70%. देखो before after active before attribute selection जो आपके पास वैल्यू थी वो थी 67.7083, but now the value increase to 70.83.33। Mean with the help of attribute selection your accuracy increased from 67% to 70%। ठीक है, तो डिफरेंट डिफरेंट एट्रीब्यूट्स आप अकॉर्डिंग टू, अगर आप चाहते हो कि आपने थ्रेशोल्ड वैल्यू 1 रखनी है तो you may also include 15, 13 and 1 into your data set, तो आप वो भी कर सकते हो, but it all depend upon your problem, how you want to solve your problem. ठीक है, नेक्स्ट इज 70, ये देखो, और ये आपका है 67%। तो आपका it means feature selection algorithm ने आपकी एक्यूरेसी को इम्प्रूव करा। Now also you can see the confusion matrix. पहले आपका क्या था, देखो out of M class level आपका यहाँ पे 114, 33 और 58 था, लेकिन इसमें कितना हो गया आपका 150। मीन क्लास एम लेवल का आपकी एक्यूरेसी जो है वो इंक्रीज हुई है। ठीक है, पहले 114 करेक्टली क्लासिफाइड इंस्टेंस थे, अब 115 हो गए। ठीक है, सेकंड एट्रीब्यूट देखते हैं, आपके बी में से 110 थे और यहाँ देखते हैं आपके 112 हुए। मीन क्लास लेवल एल की भी एक्यूरेसी जो है वो जहाँ पे पहले 110 एक्यूरेटली क्लासिफाइड थे इंस्टेंस से, लेकिन अब कितने हो गए 112। ठीक है, same for H level 101 और आप यहाँ देखोगे तो 113। मीन क्लास एच के एट्रीब्यूट जो पहले 101, ये देखो करेक्टली क्लासीफाई थे, वहाँ पर कितने हो गए 113। तो यहाँ से कंफ्यूजन मैट्रिक्स से भी आप चेक कर सकते हो कि आपका accuracy level of the algorithm is increased when you are applying feature selection algorithm into your data set. ठीक है, now you can save your model anywhere into your on to your computer. Suppose करो मैंने इसको डेस्कटॉप पे सेव कर लिया, तो कौन सा बेटा Naive Bayes मॉडल था। ठीक है, तो Naive Bayes मॉडल मैंने सेव कर लिया, ये देखो आपका मॉडल सेव हो गया। यानी तो नेक्स्ट टाइम आप ये मॉडल अपने न्यू डाटा सेट पे अप्लाई कर सकते हो टू आइडेंटिफाई या to predict the level of your data set या level of your instance. Thank you so much for watching this video.